हम scratch में यह एक maze का game बनाते हैं इसमें हमारे पास एक इस sprite है जो की left right up down arrow की करके move करती है और अगर यह blue line को छूजाती है तो back to the starting point पहुँच जाती है और वैसे ही अगर यह जो puffer fish घूम रही है इसको छूजाती है तो उससे भी यह back to the starting point पहुँच जाती है और हमें करना क्या है कि इस maze में इस sprite को इस cake तक हमें पहुचाना है बिना blue line चूएं और बिना यह puffer fish चूएं तो हम सीखते हैं यह maze का game हम scratch में कैसे बनाते हैं सबसे पहले हमको background में एक maze बनाना है जो कि हम कहीं और किसी भी image editing software में बना कर यहाँ पे background अप्लोड कर सकते थे दूसरा तरीका है scratch में हम इसको बना सकते हैं तो अगर हम backdrop में जा रहे हैं उसके बाद हम यहाँ पर अपना backdrop खुद बना सकते हैं तो कोई हम पहले light color background का select करते हैं और इस fill को हमने full किया हुआ है और outline को हमने बंद कर दिया और तब अगर हम यह square चूज करके square बना रहे हैं तो इस तरीके से हमारा background बन गया जो कि perfectly हमारे stage पर fit हो जाता है फिर next step है कि हम maze बना रहे हैं तो maze के लिए हम around outline 10 की रखते हैं और अगर shift की दबा कर हम lines खीचते हैं तो हम एकदम straight line जो है वो बना सकते हैं तो इस किसम से हम maze बना रहे हैं और जो maze बना रहे हैं वो कितना tough हो वो depend करेगा कि हम इन जो हम यह lines बना रहे हैं उनको हम कितना closely या कितना जादा चौड़ा छोड़ते हैं क्योंकि sprite को यहां से निकलना है और हम maze के size के हिसाब से फिर बाद में sprite का भी size जो है determine करेंगे तो यह तो एक तरीका है background बनाने का दूसरा तरीका है कि जैसे मेरे पास already यहां पर यह maze बना हुआ है तो मैं इसमें अपनी sprites को hide कर रहा हूँ और hide करने के बाद अगर मैं full screen जाके इस part का एक screen grab कर लेता हूँ तो मैं वापस यहां पर screen grab को भी sprite की तरह background की तरह use कर सकता हूँ यह already मैंने save किया हुआ था एक screenshot तो यह मेरा maze है यहां पर अब तयार हो गया है अब second part है कि हम इसमें sprite बनाना चाहते हैं तो of course हम यह billy है उसी की sprite use कर सकते हैं या interesting करना चाहें तो इसको delete करके और scratch की library से कोई और sprite है जो की अच्छी लगे हमें वो हम use कर सकते हैं तो आप इन में से कोई भी sprite use कर सकते हो मैं यह giga walking की sprite use कर रहा हूँ तो अब यह sprite बहुत बड़ी है और sprite को हम size उसका छोटा कर सकते हैं और चोटा इस तरीके से कि जो हमने maze बनाया है वो उसको clear कर पाए और कितना closely clear कर पाए वो determine करेगा कि यह game कितना difficult है जैसे अगर मैं sprite बहुत ही छोटी size की कर देता हूँ तो यह game बहुत असान होगा क्योंकि हम इसको बहुत असानी से sprite move करा सकते हैं तो मैं यहाँ पे size select कर रहा हूँ around 25 जिसकी वजए से जो sprite है वो clear हो जाएगा हर जगा बट challenging भी होगा तो next हम सीखते हैं कि हम कैसे sprite को move करेंगे और हम इसको ऐसे move करना चाहते हैं कि जब हम अपने keyboard में up, down या left और right arrows दबाएं तो हमारी sprite move करें तो अगर हम यहाँ पर events में जाते हैं तो events पर एक तो when green flag clicked है जो हमने पहले देखा है और एक है when space bar key is pressed और अगर आप यह down arrow दबाएंगे तो इसमें keyboard की सारी key आपको मिल जाती है तो हम इसको programming space पर लाते हैं और हम चाहते हैं कि जब हम right arrow click करें तो हमारी जो sprite है वो right move करें तो हमने instruction दी when right arrow key is pressed then motion में जाके हम move 10 steps करते हैं और फिर हमारे को जो यह sprite है यह हमारी left or right arrow के सार्थ move कर रही है पर इसको करने का एक और तरीका है क्योंकि हम up and down arrow भी डालना चाहते हैं कि हम इसको 10 रखते हैं और हम motion से जाके point in direction वाला programming block निकालते हैं और हम इसको लगाते हैं कि when right arrow key is pressed हम चाहते हैं कि वो right की तरफ 10 steps move करें और एक और हमने block निकाला हम चाहते हैं कि when left arrow key is pressed तो वो left की तरफ move करें तो अगर हमने इतना बनाया तो अगर अब मैं right arrow दबा रहा हूं तो sprite right जा रही है और left दबा रहा हूं तो left जा रही है पर वो invert भी हो जा रही है तो हम चाहते हैं कि वो sprite invert ना हो तो इसके लिए एक और हम block ले रहे हैं जिसका नाम है set rotation style to left and right तो अब हम क्या instruction दे रहे हैं computer को कि when green flag is pressed set rotation style to left and right इसमें और options भी हैं अभी हम left and right वाला option ले रहे हैं तो अगर अब मैं start करता हूं तो मैं जब right कर रहा हूं तो right की direction में देखकर right की तरफ sprite move कर रही है और left मैं left की तरफ move कर रही है तो अब मैं इसी को फिर से पूरे block को duplicate कर रहा हूं और मैं कह रहा हूं कि अगर up arrow is clicked तो direction up में move करना और duplicate अगर down arrow key is pressed तो direction 180 degrees में move करना तो अब left arrow, right arrow और down और up next हम देखते हैं कि अगर इस वक्त हम दबा रहे हैं right arrow तो हमारी जो sprite है वो चलती जा रही है हम चाहते हैं कि जब वो in maze की boundary in blue color वाली boundary से छुएं अगर तो जो है वो वापस starting position पे बहुंच जाए तो सबसे पहरे तो हम क्या करते हैं कि हम starting position define कर देते हैं sprite की तो अगर motion में हम जाते हैं तो यहाँ पर एक programming block है जो कह रहा है go to x and y coordinates तो x axis जो है वो यह axis है और y axis यह है इस वक्त हमारी sprite जो है वो minus 225 x और 136 y पर है तो आप यहाँ ध्यान दीजेगा कि जैसे ही मैं sprite को हिलाता हूं यह coordinates अपने आप update हो जाते हैं तो मैं जहां पर भी sprite को चाहता हूं वहाँ लाओंगा और उसके बाद go to x and y यहाँ डाल देता हूं तो अब अगर sprite कहीं पर भी है जैसे ही मैं green flag दबाओंगा वो वापर्स starting position पर आ जाएगी दूसरी बात ही है कि हो सकता है कि अभी जो हमारी sprite है यह left direction में देख रही है हम चाहते हैं कि जब यह शुरू हो तो यह right direction में देखे तो जादा अच्छा लगेगा तो इसके लिए हम फिर से point in direction वाला भी यहाँ लगा देते हैं और यह 90 degrees ठीक है तो अगर अब हम तो हमारी sprite starting position और right देखते हुए इस configuration में आ जाएगी तो अब हमारी sprite starting position हमने define कर दी movement हमने define कर दिया अब हम collision जो है उसको define करते हैं तो collision define करने के लिए हम sensing block use करेंगे और sensing में कई किसम की sensing है हम touching color वाला sense लेंगे तो touching color का क्या मतलब है कि अगर यह sprite एक particular color touch करें इस case में blue तो कुछ हो तो सबसे पहले तो हम color define करते हैं हम इसको खोलते हैं और अगर हम यह selection tool लेके बहुत specifically यह color लेते हैं तो यह automatically color determine हो गया अब हम कह रहे हैं कि अगर यह color touch हो तो क्या करना तो सबसे पहली बात तो यह है कि यह जो triangular sensing वाले जो blocks हैं यह fit कहां आते हैं क्योंकि यह यहां तो fit आएंगे नहीं starting position पे पहुंच जाए तो motion पे अगर हम जाते हैं तो हमारे पास यहां पर यह already है go to this particular x and y coordinates तो हम यह ले सकते हैं पर हम एक चीज और भी कर सकते हैं कि rather than go to go to में क्या होगा वो जहां पर भी होगी cut से यहां पहुंच जाएगी हम चाहते हैं कि जब collision हो तो जहां पर हो वहां से glide करते हुए पहुंचे इसलिए हम यहां से glide का जो block है वो लेते हैं इसको हमने वापस ठीक किया और बोला कि glide to this particular coordinate और वो कितनी fast glide करें वो यहां से हम देख सकते हैं तो let's say हम कह रहें 0.5 second में glide कर जाना और इसको हम actually यहीं स minus 223, 140 और हम कह सकते हैं कि turn in direction, point in direction 90 तो अब क्या होगा कि जब भी यह collision होगा यह sprite वो आपस starting position पर आ जाएगी और हम चाहते हैं कि यह condition कब शुरू हो जाए जैसे ही green flag click हो तो यह condition शुरू हो जाए तो हम test करके देखते हैं when green flag is pressed हमने यह चलाई और collision हुआ तो यह वापस आ गई पर जब हमने यह चलाई तो next time first time तो collision हुआ था वापस आ गई थी next time कुछ नहीं हो रहा यह इसलिए हो रहा है क्योंकि जो हमने अभी programming यहां करी है वो programming कह रही है कि इस condition को वो एक बार check कर रह है और वो जब वो true हो जा रही है वो fulfill हो रही है पर फिर once fulfilled तो second time नहीं check होगी तो हम चाहते हैं कि constantly check हो इसके लिए फिर हम control में जाके forever जो part है उसको यह जो part है इसको हम forever में डालते हैं तो अगर अब हम कह रहे हैं कि collision होगा तो यह वापस आ जाएगी और अगर फिर से collision तो जहां पर भी collision होगा sprite हमारी glide कर जाएगी back to the starting position second हम चाहते हैं कि जब collision हो तो हो सकता है कि अभी तो यह slide back कर रही है maybe हम to make the game more fun हम चाहते हैं कि जो हमारा यह sprite है यह कुछ बोले भी तो फिर हम motion में sorry looks में जाते हैं और looks में हम कहते हैं say hello और कि जब collision हो तो of course not कि वो hello कहे but something like maybe ouch कहे कि जब touch हो जाए तो ouch कहे और उसके बाद अपनी position पे glide करे पर अगर हम इसको अब test करते हैं तो collision होगा वो ouch कहे के वापस R.E.S. sprite पर अभी problem क्या हो रही है कि वो ouch for clear नहीं हो रहा है तो हम चाहते हैं कि ouch clear हो जाए और यहां पर हम यह for two seconds से something for two seconds वा block डालेंगे तो two seconds तक फिर next condition नहीं जो है वो नहीं test होगी तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं कि हम फिर से एक यह block लेते हैं और इसके बाद हम इसको blank कर देते हैं इससे क्या होगा कि collision जब होगा तो वो ouch कहेगी sprite जो है आउच पर उसके बाद वो अपने आप clear हो जाएगा कर दो